मध्य प्रदेश से एक चौंका देने वाली खबर सामने आ रही है। youtube हम सभी को देखना बेहद पसंद है। साथ ही अगर हमें किसी भी चीज़ की जानकारी लेनी होती है तो हम youtube पर जाकर उसे सर्च कर लेते हैं, जिसके बाद हमें वो जानकारी प्राप्त हो जाती है। लेकिन क्या कभी आपने ऐसा सुना है कि किसी ने एक मासूम बच्चे को मारने की जानकारी youtube से लेने की कोशिश की हो? तो आपको बता दें कि वास्तव में एक ऐसी घटना सामने आई है। दरअसल मामला ये है कि मध्य प्रदेश के उज्जैन में एक मां पर अपनी तीन महीने की बेटी की हत्या का आरोप लगा है। ये घटना 12 अक्टूबर की है, जहां पर एक बच्ची का शव मकान की तीसरी मंजिल के पानी की टंकी के अंदर मिला था। पुलिस ने हत्या के आरोप में बच्ची की मां सावित्री भटवेरा को गिरफ्तार किया है। जानकारी ये मिली है कि पहले मां ने YouTube पर ये सर्च किया था कि बच्ची को किस तरह से मारा जा सकता है, लेकिन हत्या के पीछे का कोई कारण अभी तक सामने नहीं आया है। पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक पुलिस थाने के सामने रहने वाले भटवेरा परिवार की तीन महीने की बच्ची वीरती 12 अक्टूबर से ही गायब थी, जिसके बाद पुलिस ने बच्ची को ढूंढने की काफी कोशिश की थी, लेकिन काफी जांच पड़ताल के बाद बच्ची का शव घर के ही तीसरी मंजिल के पानी के टंकी के अंदर मिला था। बच्ची का शव मिलने के बाद से ही पुलिस की पूरी नजर परिवार वालों पर बनी हुई थी। आपको बता दें कि बच्ची के परिवार में उसके माता-पिता और दादा-दादी रहते थे। पुलिस ने बच्ची के माता-पिता और दादा-दादी इन चारों से काफी देर तक पूछताछ की, लेकिन जब मां से पूछताछ करने के बाद मां का फोन चेक किया गया, तब उसमें पुलिस ने youtube पर कुछ ऐसा देखा जिससे उनके होश ही उड़ गए। पुलिस ने मां के फोन से ये देखा कि मां ने youtube पर बच्चे को मारने के तरीके सर्च किए हुए थे, जिसके बाद अब पुलिस ने बच्ची की मां को अरेस्ट कर लिया है और उसे जल्द ही कोर्ट में पेश करने वाले हैं। हमारी खबर आपको कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर अभी तक आपने हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।